हेलो स्टूडेंट्स, स्टडी 24 Udaipur में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम न्यूनतम समर्थन मूल्य minimum support price क्या होती है MSP, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और हाल ही में सरकार के द्वारा 2020-21 के लिए जो रबी की फसलें हैं उनके न्यूनतम समर्थन मूल्य में जो वृद्धि की घोषणा की है वो कितनी है वो भी हम वीडियो के अंत में देखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि आखिरकार ये न्यूनतम समर्थन मूल्य minimum support price MSP होता क्या है, इसका क्या अर्थ है, इसका उद्देश्य क्या होता है, सरकार के द्वारा कृषि उत्पादों का न्यूनतम समर्थन मूल्य क्यों घोषित किया जाता है और न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण किस आधार पर होता है, इसके कौन-कौन से निर्धारक हैं। तो आज की वीडियो में हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसके कौन-कौन से लाभ हो सकते हैं या कौन-कौन सी हानियां होती हैं, दोष होते हैं, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए, अगर हम न्यूनतम समर्थन मूल्य का अर्थ देखें तो न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है, ऐसा न्यूनतम मूल्य जिस पर सरकार क्या करती है, कृषकों के द्वारा जो कृषि उत्पादन, ठीक है, कृषक क्या करते हैं, जो भी उत्पादन करते हैं तो उस कृषि उत्पाद को सरकार जिस कीमत पर खरीदने की बात कहती है उसको एक तरह से क्या कहा जाता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य। ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है, वह न्यूनतम मूल्य जिस पर सरकार के द्वारा कृषि उत्पादन की पूरी मात्रा खरीदने की बात की जाती है, घोषणा की जाती है, उसको हम कहते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य। अब देखिए होता क्या है कि जब बाजार में कृषि उत्पादन जब तैयार होके आता है तो मांग और पूर्ति के आधार पर जो कीमत का निर्धारण होता है वो कभी-कभी क्या होता है, जब वस्तुओं की पूर्ति अगर बम्पर उत्पादन होता है कृषि उत्पादों का तो इस स्थिति में मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर जो कीमत निर्धारित होती है वो एक तरह से क्या होती है, बहुत कम होती है। और जिस कीमत में जो किसान है वो उस कृषि उत्पाद की जो लागत है, जो खर्चा आया है वो भी नहीं निकाल पाते हैं। ठीक है, जब बाजार में वस्तुओं की जो पूर्ति है बढ़ जाती है, और कब बढ़ती हैं, जब फसल तैयार होके आती है, बम्पर उत्पादन जब हो जाता है, जब बहुत अधिक मात्रा में फसल उत्पादन हो जाता है, तो इस स्थिति में मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर जो कीमत निर्धारित होती है वो बहुत कीमत कम होती है, वो कीमत एक तरह से बहुत ही कम होती है। ठीक है, जिसमें किसान अपनी उसकी लागत ही नहीं निकाल पाते हैं। तो इसी स्थिति में सरकार क्या करती है, इस अनिश्चितता को दूर करने के लिए, क्योंकि देखिए जब कीमत इतनी कम हो जाएगी कि किसान एक तरह से उस उत्पादन की लागत नहीं निकाल पाएंगे तो आगे आने वाले समय में वो नया कृषि उत्पादन करने को प्रोत्साहित नहीं होंगे। तो इसी स्थिति में सरकार क्या करती है, ये जो अनिश्चितता बन जाती है इसको दूर करने के लिए सरकार उन कृषि उत्पादों की जब फसलों की बुवाई होती है, ठीक है, फसलों को जब बोया जाता है तो उस समय एक तरह से उनका एक न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो सरकार के द्वारा घोषित कर दिया जाता है, ठीक है, ताकि किसानों के मन में जो डर होता है, जो भय होता है, जो अनिश्चितता है कि जब फसल कट के आएगी, तैयार होके जब बाजार में आएगी तो उसकी कीमत बहुत कम हो जाएगी और ऐसी स्थिति में वो अपनी लागत ही नहीं निकाल पाएंगे, तो उनको एक तरह से क्या होगा, बहुत सारा नुकसान होता है। तो इस नुकसान से बचाने के लिए, इस अनिश्चितता से बचाने के लिए सरकार फसल तैयार होने से पहले या फसल की जब बुआई होती है उससे पहले सरकार क्या करती है, इन फसलों का एक न्यूनतम मूल्य जो होता है वो वो तय कर लेती है कि बाजार में अगर उसकी कीमत उससे भी अगर कम हो जाएगी, माना कि सरकार ने घोषित कर दिया कि गेहूं का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो कितना है, दो हजार रुपये है। हम एक उदाहरण ले रहे हैं कि माना कि सरकार ने ऐसा घोषित कर दिया है कि जो गेहूं है उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है, दो हजार है। अब देखिए, जब बाजार में गेहूं की फसल कट के आती है और मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर ये जो गेहूं का मूल्य वो कितना निर्धारित हुआ, माना कि अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। अब देखिए जो बाजार मूल्य वो कितना है, अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल, लेकिन ये कीमत एक तरह से क्या है, बहुत कम है माना कि। तो इस स्थिति में सरकार ने क्या किया, इस अनिश्चितता से बचने के लिए फसल कट के जब आई थी उससे पहले या फसलों की जब बुआई की जाती है उस समय सरकार ने उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना घोषित कर दिया था, दो हजार रुपये प्रति क्विंटल। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर बाजार मूल्य अगर इस न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम हो जाता है तो इस स्थिति में सरकार क्या करेगी, कृषकों का जो कृषि उत्पादन है, जो गेहूं है या दूसरी फसलें और भी हो सकती हैं, तो उसको दो हजार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से कौन खरीदेगी, सरकार खरीदेगी। ठीक है, जब बाजार मूल्य कम हो जाता है न्यूनतम समर्थन मूल्य से और बाजार में अगर कोई व्यक्ति उसको खरीदने के लिए तैयार नहीं होता है, जो किसानों ने कृषि उत्पादन तैयार किया है, गेहूं, मक्का या कोई भी फसल हो सकती है, तो सरकार के द्वारा जो भी न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है उस पर सरकार या सरकार की जो एजेंसियां हैं वो उस कृषि उत्पाद को खरीदेगी। तो इसी को हम कहते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य। ठीक है, तो न्यूनतम समर्थन मूल्य एक तरह से किसानों के हितों की रक्षा करने के लिए या किसानों में जो अनिश्चितता उत्पन्न हो जाती है कि जब फसल कट के आएगी तो उसकी कीमत बहुत कम हो जाएगी और किसानों को नुकसान होगा, तो ये जो डर है, ये जो अनिश्चितता है, तो कृषकों की हितों की रक्षा करने के लिए सरकार क्या करती है, जब कृषि उत्पादों की बाजार कीमत गिरने की संभावना होती है तो सरकार उनके लिए क्या करती है, एक न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा कर देती है। भारत के संदर्भ में अगर हम देखें तो भारत सरकार का जो कृषि सहकारिता और कृषक कल्याण मंत्रालय है उसके अधीन एक आयोग की स्थापना की गई है, सी ए सी पी, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, जो समय समय पर सरकार को क्या करता है, इस न्यूनतम समर्थन मूल्य के बारे में सरकार को सलाह देता है, एडवाइस देता है और फिर उस एडवाइस के आधार पर सरकार क्या करती है, जो सरकार का कैबिनेट है, आर्थिक मामलों का जो कैबिनेट है, कमेटी है, वो न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करती है। तो न्यूनतम समर्थन मूल्यों की जो घोषणा है वो सी ए सी पी के द्वारा नहीं की जाती, वो किसके द्वारा की जाती है, आर्थिक मामलों की जो कैबिनेट होती है उसके द्वारा घोषणा की जाती है। और इस कैबिनेट को जो कृषि लागत और मूल्य आयोग है वो समय समय पर सलाह देता है। भारत में अगर हम बात करें तो भारत में 25 कृषि उत्पाद जो हैं, कृषि फसलें हैं, उनकी MSP जारी की जाती हैं। ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वर्तमान समय में 25 कृषि फसलों का तैयार किया जाता है। इसमें सात प्रकार के अनाज हैं, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, ये सभी जो अनाज हैं, सात प्रकार के कुल अनाज जो हैं उनका न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया जाता है। फिर आठ प्रकार के ऑयल सीड्स हैं, तिलहन हैं, ठीक है, जिसमें मूंगफली, सरसों, सोयाबीन, इस तरीके से आठ प्रकार के तिलहन हैं। पांच प्रकार के दलहन हैं, दालें, जैसे कि तुअर, मूंग, उड़द, मसूर, ये समस्त प्रकार की पांच दालों को सम्मिलित किया गया है। और पांच व्यावसायिक फसलें भी हैं, जैसे गन्ना, जूट, कपास, इस तरीके से कुल पांच फसलें। मतलब कुल वर्तमान समय में अभी पच्चीस कृषि उत्पादन है, कृषि उत्पाद हैं जिनका न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है। और आलू और प्याज जो है वर्तमान समय में अभी तक इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, अभी जैसे मार्च दो हज़ार बीस चल रहा है तो अभी तक अगर हम देखें आलू और प्याज को भी न्यूनतम समर्थन मूल्य में लाने की मांग की जा रही है, लेकिन वर्तमान समय तक अभी तक इनको सम्मिलित नहीं किया गया है। ठीक है, आलू और प्याज जो है उनकी न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा नहीं की जाती। कुल पच्चीस कृषि फसलें हैं जो अभी हमने देखे थे, उन्हीं की न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP लिस्ट जो है वो जारी की जाती है। अब देखिए, जैसे एक आयोग बना था, स्वामीनाथन आयोग, ठीक है, जो हरित क्रांति के जनक थे डॉक्टर एम स्वामीनाथन, तो उनकी अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था और उन्होंने बताया था कि जो कृषि उत्पाद हैं, ठीक है, उनका जो मूल्य है वो उत्पादन लागत से पचास प्रतिशत ज़्यादा होना चाहिए। ठीक है, कृषि उत्पाद की जो उत्पादन लागत होती है उससे पच्चीस पचास प्रतिशत, ठीक है, फिफ्टी परसेंट जो है वो MSP एक तरह से ज़्यादा रखने की उन्होंने सिफारिश की थी। अब देखिए, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसका निर्धारण किस प्रकार से होता है। MSP का निर्धारक, हम कह रहे हैं कि गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य, चने का न्यूनतम समर्थन मूल्य, मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य, तो ये जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसका निर्धारण किस प्रकार से होता है। तो देखिए, जो कृषि लागत और मूल्य आयोग है वो विभिन्न घटकों का अध्ययन करता है, जैसे कि उस कृषि उत्पाद की अर्थव्यवस्था में मांग कितनी और पूर्ति कितनी है, फिर उसकी उत्पादन लागत कितनी है। ठीक है, उत्पादन लागत का मतलब क्या हो गया कि उस कृषि उत्पाद को बनाने में जैसे बीज हैं, उर्वरक हैं, सिंचाई के साधन हैं, मशीनरी, ट्रैक्टर हैं, ये समस्त प्रकार के खर्चे होते हैं। तो इन समस्त प्रकार के खर्चे कितने हैं, ठीक है, उन खर्चों के आधार पर क्या होगा, न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है। तो उत्पादन की लागत कितनी है वो देखी जाती है। साथ ही साथ उस कृषि उत्पाद की वर्तमान समय में घरेलू बाजार में कीमत कितनी है और अंतरराष्ट्रीय बाजार में उस कृषि उत्पाद की कीमत कितनी है वो भी देखा जाता है। साथ ही साथ इस कृषि उत्पाद की जो कीमत है उसका उपभोक्ताओं के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, उपभोक्ताओं का जो जीवन स्तर है, क्योंकि उपभोक्ता अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए इनका प्रयोग करता है, तो इसका उपभोक्ताओं के जीवन स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। साथ ही साथ जो औद्योगिक लागत संरचना है उस पर भी इसका प्रभाव देखा जाएगा, उस पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है। साथ ही साथ अर्थव्यवस्था में जो जनरल प्राइस लेवल होता है, सामान्य कीमत स्तर, उस पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि न्यूनतम समर्थन मूल्य में अगर वृद्धि की जाएगी तो ये सारे जो घटक है उन पर भी इसका प्रभाव पड़ता है, सामान्य कीमत स्तर बढ़ भी सकता है। तो इन सभी बातों का विश्लेषण करके ही न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किए जाते हैं। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य के निर्धारक कौन-कौन से हो गए? जो कृषि उत्पाद है उसकी मांग और पूर्ति कितनी है अर्थव्यवस्था में, उसकी उत्पादन की लागत कितनी है, अंतरराष्ट्रीय बाजार में उस कृषि उत्पाद की कीमत कितनी है, उसका उपभोक्ताओं के ऊपर, उपभोक्ताओं के जीवन स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अर्थव्यवस्था में जो सामान्य कीमत स्तर है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इन विभिन्न घटकों का अध्ययन करके न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है। अब देखिए जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसकी घोषणा क्यों की जाती है, उसका निर्धारण क्यों किया जाता है, उसके कौन-कौन से उद्देश्य हैं। जैसा कि हमने शुरू शुरू में पढ़ा था कि जो किसान होते हैं उनको कृषि उत्पाद का उचित मूल्य दिलाना, नहीं तो क्या होगा, उनको घाटा होगा। क्योंकि जब कृषि उत्पाद बाजार में आता है तो मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर कृषि उत्पादन का जो मूल्य निर्धारित होता है वो एक तरह से क्या होता है, बहुत कम होता है। और ऐसी स्थिति में जो किसान हैं वो अपनी लागत नहीं निकाल पाते हैं और उनको क्या होगा, घाटा होगा। और जो लोग हैं उनका कुछ शोषण भी होता है, जैसे कि लोग क्या करते हैं, कृषि उत्पादन को बाजार कीमत से भी कम कीमत पर खरीद लेते हैं और किसानों को जैसे धन की आवश्यकता होती है तो वो अपनी फसल को कम कीमत पर बेचने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो किसानों का शोषण से बचाने के लिए या उनको घाटे से बचाने के लिए या उनको कृषि उत्पाद का उचित मूल्य दिलाने के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वो निर्धारित किया जाता है। साथ ही साथ जो हमारी सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, जो हमारे सरकार के पास में जो खाद्य भंडार रखे जाते हैं, तो उस प्रणाली को मजबूत बनाने के लिए भी एक तरह से न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है कि जब बाजार कीमत क्या हो जाती है, बहुत कम हो जाती है, तो सरकार उस न्यूनतम कीमत पर सारे कृषि उत्पाद को खरीद लेगी और उस कृषि उत्पादन को जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से लोगों को उपलब्ध कराया जाता है तो उसके लिए जो सुरक्षित भंडार है उसके पास में उपलब्ध हो जाएंगे। साथ ही साथ हम देखते हैं कि जब अर्थव्यवस्था में बारिश या जलवायु अगर अच्छी होती है तो उसमें कृषि उत्पादन जो है वो अधिक मात्रा में होता है, उसका बम्पर उत्पादन होता है। कृषि उत्पादन की जो पूर्ति है वो एक तरह से बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाती है और कृषि उत्पादन की पूर्ति अगर एकदम बढ़ जाती है अच्छी जलवायु या अच्छे मौसम या विभिन्न कारणों के कारण, तो इस स्थिति में क्या होता है, उनकी कीमतें कम हो जाती हैं। तो उन कीमतों पर नियंत्रण करने के लिए, कीमतें बहुत ज़्यादा अगर कम हो जाएगी तो भी एक तरह से क्या होती है, वो अर्थव्यवस्था के लिए हानिकारक होती हैं। तो इस स्थिति में सरकार क्या करती है कि कीमत का एक न्यूनतम स्तर निर्धारित कर देती है ताकि उससे कीमत एक तरह से कम नहीं हो। फिर कृषि उत्पादन में अगर हम देखते हैं कि अनिश्चितता का वातावरण पाया जाता है कि किसानों के मन में हमेशा भय रहता है कि जब उनकी फसल कट के आएगी तो उनको किसी प्रकार का लाभ नहीं होगा, हो सकता है कि उनको घाटा उठाना पड़े। तो इस अनिश्चितता को कम करने के लिए भी एक तरह से क्या किया जाता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारित किया जाता है। इससे किसानों को एक तरह से प्रेरणा मिलती है, कृषकों को प्रोत्साहन मिलता है कि हमारी जो फसल है उसका न्यूनतम मूल्य तो इतना मिलेगा ही मिलेगा, अगर बाजार मूल्य से कम हो जाता है तो उस कीमत पर सरकार क्या करेगी, खरीद लेगी। तो एक किसान सोचता है कि हम गेहूं का उत्पादन कर रहे हैं और हमको दो हजार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से पैसा मिल जाएगा, लेकिन बाजार कीमत माना कि अगर पंद्रह सौ रुपये हो जाती हैं तब भी किसानों के मन में एक तरह से निश्चितता होगी कि हमको दो हजार रुपये तो कम से कम प्रति क्विंटल के हिसाब से मिलेंगे। तो इस स्थिति में किसानों को क्या होता है, प्रोत्साहन मिलता है और साथ ही साथ किसान जो है वो अधिक उत्पादन करने के लिए जो नवीन टेक्नोलॉजी है, नवीन प्रौद्योगिकी है, उनको अपनाने के लिए एक तरह से वो प्रोत्साहित होंगे, क्योंकि उनको लगेगा कि हमको न्यूनतम जो इतना मूल्य है वो तो मिल जाएगा। अब देखिए, ये जो न्यूनतम समर्थन मूल्य सरकार के द्वारा घोषित किया जाता है तो उसके कौन-कौन से लाभ हैं उनको हम देख लेते हैं। तो जब सरकार के द्वारा किसानों को ये भरोसा दिलाया जाता है कि उनका जो कृषि जो उत्पाद है उनकी एक न्यूनतम कीमत होगी, उससे कम कीमत नहीं होगी, तो इससे किसानों की जो आय है वो एक तरह से बढ़ेगी। साथ ही साथ किसानों का जो जीवन स्तर है वो एक तरह से बढ़ेगा। जो किसानों का जो कृषि उत्पाद है उनका एक तरह से उचित मूल्य मिल जाता है, कम मूल्य नहीं मिलता है। और साथ ही साथ किसानों के मन में एक तरह से न्यूनतम मूल्य हमको इतना मिलेगा, ये एक तरह से उनको निश्चितता हो जाती है, इससे कीमत कम नहीं मिलेगी। तो ये सारे एक तरह से लाभ होते हैं जिनसे प्रेरित होकर किसान जो है वो अधिक उत्पादन करने के लिए वो प्रेरित होता है। लेकिन इसकी कुछ हानियाँ भी हैं, तो जैसे जो भूमि है उसका अगर निरंतर प्रयोग किया जाता है तो उसकी जो उर्वरा शक्ति है, उर्वरकों का प्रयोग करने से, कीटनाशक जो है दवाइयाँ उनका प्रयोग करने से भूमि की जो उर्वरा शक्ति है उसमें कम हो जाती है। साथ ही साथ आय की विषमता बढ़ जाती है कि हो सकता है माना कि जैसे जो दलहन की फसलें हैं, तो दलहन की जो फसलें हैं वो सभी किसानों के द्वारा उत्पादित नहीं की जाती हैं। कुछ ही किसान जो हैं, बड़े-बड़े किसान हैं, वो क्या करते हैं, इनका उत्पादन करते हैं। तो जब न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है तो जो बड़े-बड़े किसान हैं, जो दलहन का उत्पादन करने वाले किसान हैं, उनको तो एक मिनिमम आय मिल जाती है, लेकिन बाकी दूसरे किसानों को नहीं मिल पाती है। तो इसी स्थिति में अर्थव्यवस्था में आय की जो विषमता है वो बढ़ेगी। साथ ही साथ किसानों के मन में एक तरह से ये भय समाप्त हो जाता है कि हमको न्यूनतम इतना मूल्य मिल जाएगा, तो इस स्थिति में जो प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए वो प्रतिस्पर्धा देखने को नहीं मिलती है। तो ये सारे इसके एक तरह से दोष कहे जाते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य एक तरह से क्या हो गया कि फसलों की बीमा कीमत हम कह सकते हैं, ठीक है, कि न्यूनतम कीमत जो सरकार के द्वारा किसानों को दी जाएगी, ठीक है। अगर उससे कीमत कम हो जाती है तो उस कीमत पर सरकार एक तरह से क्या कर लेगी, उन कृषि उत्पादों को क्रय कर लेगी। अब देखिए वर्तमान समय में जैसे सरकार के द्वारा कुछ रबी की जो फसलें हैं उनका मूल्य घोषित किया गया है, न्यूनतम समर्थन मूल्य वो कितना है वो देखिए। जैसे देखिए सबसे पहले अगर हम गेहूं की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो उसकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो एस्टिमेट की गई वो कितनी है, 923, और 2020-21 के लिए इसका जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो कितना रखा गया है, 1925। फिर जैसे बार्ले, ठीक है, जौ जो है उनका कॉस्ट का जो अनुमान है वो कितना है, 919 है, और 2020-21 के लिए जो न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई वो कितने हैं, 1525 है, ठीक है। और यहाँ पर हमने कितनी वृद्धि हुई है 2019 और 20 और 20-21 की तुलना में वृद्धि की अगर हम बात करें तो गेहूं का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य उसमें कितनी वृद्धि हुई है, 85, और परसेंट में देखें तो ये कितना है, 109% है। इसी तरीके से जौ जो है, ठीक है, उसका मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य 1440 था 2019-20 में, और 2020-21 के लिए 1525, ठीक है। कुछ रबी की फसलों की हम बात कर रहे हैं और इसमें कितनी वृद्धि की गई है, 85 रुपीज़ की, और परसेंट में अगर हम देखें तो 66% की वृद्धि हुई है, ठीक है, 2019-20 और 20-21 की हम तुलना कर रहे हैं। फिर जो चना है उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य 2019-20 में कितना था, 4620 था, और उसको बढ़ाकर अब कितना कर दिया गया है, 4875, ठीक है, 255 रुपए की वृद्धि की गई है 74% की। इसी तरीके से जो मसूर की दाल है उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य 2019-20 में कितना था, 4450 था, ठीक है, जो 2020-21 में बढ़ाकर कितना कर दिया है, 4800, 325 रुपए की वृद्धि की गई है प्रति क्विंटल के हिसाब से हम देख रहे हैं। और परसेंट में अगर हम देखें तो 76% जो है वो न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाया गया है। इसी तरीके से जो तिलहन है, सरसों है, उसका जो मूल्य है वो 4200 था 2019-20 में, जिसको बढ़ा के 4425, 225 रुपए की वृद्धि की है, मतलब 90% हम कह सकते हैं। 4200 था, 4425। और फिर जो सनफ्लावर हैं उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य 2019-20 में कितना था, 4945 था, ठीक है, जिसको बढ़ा के कितना कर दिया है, 270। मतलब कॉस्ट के हिसाब से अगर हम देखें तो कितनी वृद्धि उसमें, 50%, ठीक है। ये जो वृद्धि है वो किस हिसाब से है, कॉस्ट के हिसाब से, ठीक है। इससे हम तुलना कर रहे हैं कि कॉस्ट इतनी थी और उस कॉस्ट पर न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है 2020-21 में, इतना। तो जो वृद्धि है 923 से 1925, ठीक है, ये 109% है। फिर ये 919 से 1525 है, ये 66% है। फिर ये 2801 है, ठीक है, लागत से हम तुलना कर रहे हैं। तो इस तरीके से न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो घोषित किए गए हैं। रबी की फसलों के बारे में कुछ अभी जो वर्तमान समय में इंक्रीज किए गए थे, बढ़ाए गए थे, वो हमने देखे थे।